अभीष्ण में सरसया पर सयन कर रहे थे और परतिक्षा में थे कि जब प्रभू का धर्शन होगा तब जाकर के मैं सरीर का त्याग करूँगा आज युदिश्ठील माराज अरजुन आधि को ले करके भगवान कुरुक छेत्र में आते हैं वो सिवीर में और अरजुन ने पितामा को परणाम किया पितामा काते अरजुन तुम अकले आए हो कि अपने सार्थी को भी लाए हो तो भगवान भी सामने आते हैं काते पितामा राम राम कहिए पितामा आप कैसे हो तो पितामा काते पर वो मैं जो हूँ आपके सामने हूँ पर आपकी याद में आपके दर्सन के लिए ही मैं अपही तक शरीर को रखा था मेरी एक ही इक्षा थे कि आपका दर्शन हो जाए और मैं शरीर का त्याग कर दो पर आपने आने में बड़ी देर कर दे पर अब जब तक मैं शरीर का त्याग नो करू तब तक आप यहीं खड़े मुश्कुराते रहना और भगवान मुश्कुरा रहे हैं और पितामा यहां दर्शन कर रहे और भगवान के एक-एक लीला को याद करते हैं पितामा और भाव विभोर हो जाते हैं आनन्य में प्रफुल्यत हो जाते हैं उसमे सारा दुख छट जगिया भगवान की याद में खो जाते हैं पर्भु मैं जानता हूं आप ऐसे भक्त वत्सल हैं कि भक्तों के मान को रखने के लिए अपना मान को भूल जाते हैं अपना मान टले टल जाए पर भक्त का मान टलते देखा प्रबल प्रेम के पाले पर कर प्रभु को नियम बदलते देखा आप अपना नियम बदल देते हैं आपने परतिग्यां किया था कि महाभारत के युद में अस्त्र और सस्त्र नहीं उठाओंगा, अस्त्र सस्त मतला हथियार नहीं उठाओंगा, पर मैं परतिग्यां किया था आपका भक्त कि हम आपको हथियार उठा करके छोड़ेंगे, उठवा करके छोड़ेंगे, और जब म आप चाहते हैं तो किसी की परतिग्यान नहीं रह सकती सब को आप तोड़ देते हैं एक बार दुर्योधन आया था भिश्म पितामा के पास पितामा आप युद मेरे तरफ से करते हो लेकिन आपका मन तो पांडवों के तरफ है आप चाहते हो कि पांडव ही जीत जाए दुर्योधन तो मेरे उपर दो सारुपन कर रहे हो मैं तुमारे लिए युद कर रहा हूं और यदि तुझे भिश्वास नहीं है मेरे उपर सक है तो लो पांच तीर तरकस्य निकालें का दुर्योधन ये पांच तीर नहीं ये पांडवों के प्रान हैं कल का सुर्यास तो पांडव नहीं देख पाएगा मैं इसी पांच तीर से पांचो पांडवों का बद करूँगा खटोर परतिग्यां अब तो पांडवों के सिविर में कोहराम मच गया सब के सब अब रोने लगे पांडवों में सब दुखी हो गए द्रोपदी महरानी के आँख से चरचर आँसु बहरा है कब हमारे पती की रक्षा कौन करेंगे क्योंकि पितामा ने जो परतिग्यां कर लिया ता उसको कोई टाल नहीं सकता जल्दी से रखिया आँटिया पितामा ने परतिग्यां किया भला उसको कौन टाल सकता है ऐसे रोने लगी प्रलाप करने लगी तो उसी समय भगवान आते हैं और कते देवी द्रोपदी तुम चिंता मत करो चलो कोई उपाय करते हैं और आज भगवान द्रोपती को साथ ले लेते हैं और चल पड़े कहां तो रात्री का समय था और पांडवों के सिवीर की ओर चल पड़े अरे जल्दी करां बेठावां भागवत में आईए पहली आईए आरती दिखाईए जब बीच में आईए तो दूर से ही रख करके और चले जाईए बैठ जाईए भोली आनंद कंद भगवाने की जैन तो भगवान ने दुरोपती महरानी को लेकर के सिवीर में चले गए पांडव जहां पितामा भेश में विश्राम कर रहे थे और भगवान दासी बन गए किसकी दुरोपती महरानी के दासी के भेश में आ गए और सिवीर के बाहर खड़े थे खुद तो बाहर ही खड़े रहे भीतर भेजा पंचाली को यतिवर बाबा के चर्णों में अपना मस्तक धर्दो कते जाईये और महराज जी जो धियान करते होंगे तो उसके चर्णों पर माथा रख के परणाम करने लगी द्रोपदी अंदर गई खुद तो बाहरी खड़े रे भीतर भेजा पंचाली को यतिवर बाबा के चर्णों में अपना मस्तक धर्दो अर्ध रात्री की बेला में भी भीशम को लगी समाधी थी अमन प्रवु चर्णों में लीन हुआ उस जगहन कोई ब्याधी थी धियान में थी देखा एक अबला नारी है चर्णों पर सीश जुकाती है और उसके रंगे तन की साड़ी सदवापन को दरसाती है पितामा ने देखा कि एक बेचारी राजकुमारी है रानी है परनाम कर रही है आशिरवाद दे दिये आशिरवाद मुक्सि निकला सोभाग बती भवाव बेटी तेरे हाथों से मेहदी का रंग न छुटे बेटी सोभाग तुमारा अचल रहे सिंदूर न मांग से खाली हो अब भर देता हो बेटी तुम बीर कुमारों वाल है आशिरवाद दे देए सांदार आशिरवाद दे दिये उसी समय दुरोपती महरानीने अपने घुंगट को हटा ले अब पितामाह ने देखा तो हक्ये भक्ये रहा हो हे भगवान मैंने इसी के पती को मारने के लिए दीन में परतिग्यां किया था आज हमारी कैसे मती मारी गई इसी को मैंने आशिरवाद दे दे सभाग्य बती सभाग्य तो वही होगी सभाग्य साल नहीं जिसके पती जिवित होंगे पुत्र भीर पुत्रों वाली तो वही होगी जिसके पती होगी अब मेरी मती कैसे मारी गई अब धन चकर सबार हो गई पितामा को अब साफ छुछुंदर का हल हो गया करे तो करे क्या ये कैसे हो गया ये हमारे जी को क्या हो गया पर द्रोपती कहती है कि बाबा कल कुछ और आज कुछ और तुम सत्य वरती कहलाते हो मेरे पांच उपतियों में एक भी मारा जाएगा तो क्या तुम्हारा आशिरवाद जोटा नहीं कहलाएगा इसलिए अपने आशिरवाद को अपने पास रखो मुझे नहीं चाहिए पर पितामा जो आशिरवाद दिद्यों तो लोटाएगे कैसे सुचने लगे कि उस पांडव के सिवीर में कौन ऐसा बुद्धिमान था जो मुझे इस तरह से धर्म संकट में डाल लिया सब पर ख्याल गया पर एक पर जब ख्याल गया तो पितामा के मन में खटकने लगा कि उसी का काम है पितामा कते बेटी तेरे इन प्रस्नों का उत्तर मैं पीछे दे पाऊंगा तेरे पतियों का निर्ने भी पीछे कर पाऊंगा पर एक बात खटकती है मन में हैरान है जिसने कर डाला बतला बेटी वो कहा छिपा है यहां तुझे लाने वाले कहा छिपा बठा है जिन्हों ने तुझे यहां पर लाया इस मोडल में लाया इस तरह से एक्टिंग करते बटाया जाकर करेक्टिंग करो परनाम करो ताकि वो बुढ़ा बबावा सिरवा दे दे किसने भेद बताया बूढ़ा होने को चला फिर भी नहीं गई चोरी नहीं नीतियां चलती है हमसे चोरी तुमसे चोरी आभी भी उसके चोरी नहीं गई पितामा बाहार आते हैं तो देखा तो रातों का दृष्ष निराला था और पितामबर का घुंगट डाले खरा बाहसरी वाला था देखो चलिया चलने को आया है भगतों की रक्षा है तो दासी का भेश बनाया है तो देखा तो वहाँ पर अजीव सा हो गया देखा तो धी द्रोपदी की जूती पितामबर के कोने में अर्मे करना का भार लिये लगे पितामारोने में पितामबर भाव विभोर हो गए जब भगवान को खड़े खड़े देखा और वो भी दासी के भेश में और भी महरानी द्रोपदी का चपल को इसे छिपा करके पकड़े हुए हैं लगा कि भगवान ही ऐसे हो सकते जो भगतों के लिए क्या नहीं कर सकते हैं पितामा काते बेटी अब दुनिया में कोई तुम्हारे पती को कुछ नहीं कर सकता हे दुरुपद सुता जाओ अब भीजे तुम्हारी है पतियों का बाका बाल नहो जब रक्षक कृष्ण मुरा रहे कोई कुछ नहीं करेगा जाओ पर तुमने मेरे कुल को इतना पवित्र कर डाला है पहरा देता होगा जो बिष्ण रचाने वाला है वही पहरा देता है बाके उस पहरेदार के सामने कुछ नहीं कोई बिगाड सकता इस तरह से पितामा भिस्म काते हैं पर वो आप ने जब किरपा करी तो मेरी परतिग्या का कुछ नहीं हुआ और पांडब बच गए आप जो चाहते हैं वहीं करते हैं आप ऐसे भक्त वत्सल हैं आज मैं धन्डी हो गया कि अंत समय में आपका दर्शन कर रहा हूं और इस तरह पितामा प्रभु की सुन्दर नित्र कमल मुखमंडल मुखारविंद मन्द मन्द मुश्कान युक्त मुखारविंद का दर्शन करते करते बाकी जाकी की छटाओं का दर्शन करते करते उस स्वरूप को हिर्दे परदेश में दर्शन किया और नित्र कमल बंद करके उसी स्वरूप में विलीन हो करके वसु लोग को चले गए देवताओं ने पुस्प की वर्शा की बोल ये वक्त वत्सल भगवाने की जैन इस तरह से आज भगवान ने बड़े सुन्दर तरीके से पांडवों से विदा लिये और अर्जुन को शाथ ले करके विविद राज्य का भर्मन करते करते भगवान आ गए द्वारिका पुरी को भोल ये वक्त वत्सल भगवाने की जैन ओ तेरे फूलों से भी प्यार तेरे काटों से भी प्यार तेरे फूलों से भी प्यार तेरे काटों से भी प्यार तो जो भी देना चाहे दे दे मेरे करतार तो जो भी देना चाहे दे दे मेरे सरकार तेरे फूलों से भी प्यार तेरे काटों से भी प्यार तेरे फूलों से भी प्यार सब कई मिठी मिठी ताली जै स्री रादे तेरे प्यार तो जो भी देना चाहे दे-दे मेरे सरकार तो जो भी देना चाहे दे दे मेरे सरकार तेरे फोलों से दी प्यार तेरे कांटों से दी प्यार तेरे कांटों से दी प्यार मरजी में भी धाता कोई छुपा बड़ा राज तेरी मरजी में भी धाता कोई छुपा बड़ा राज दुनिया चाहे हमसे रूठे तुना हो ना राज तुनिया चाहे हमसे रूठे तुना हो ना राज तुझे बंदन है बार बार तुझे बंदन है बार बार हमको कर ले तो सुईकार हमको कर ले तू सुईकार आर तो जो भी देना चाहे दे दे मेरे सरकार तो जो भी देना चाहे दे मेरे सरकार तेरे फूलों से भी प्यार तो जो भी देना चाहे दे मेरे सरकार जो भी देना चाहे दे दे मेरे सरकार तेरे फूलों से भी प्यार तेरे काटों से भी प्यार हम को दोनों है पसंद तेरी धूप और चाव हम को दोनों है पसंद तेरी धूप और चाव हम को दोनों है पसंद तेरी धूप और चाव हम को जिवीदी सामले चल जिंदरी किनार चाहे हमें लगा दे पार चाहे हमें लगा दे तार याड़ बादे मजिधार याड़ बादे मजिधार तों जो भी देना चाहे दे दे मेरे सरकार तों जो भी देना चाहे दे दे मेरे सरकार तों बोलों से भी प्यार तेरे काटों से भी प्यार तेरे पूर चाहे सुख दे या दोख चाहे चुख दे लगा चाहे दे दोख चाहे मालिक जैसे भी रखेगा वैसे रह लेंगे हम हो मालिक जैसे भी रखेगा वैसे रह लेंगे हम चाहे हसी भरा संसार चाहे आस्वों की धार तो जो भी देना चाहे दे दे मेरे सरकार तो तेरे फोलों से भी प्यार तो तेरे पोलों से भी प्यार तेरे काटों से भी प्यार तेरे फोलों से भी प्यार तेरे पोलों से भी प्यार बोलिये भक्त वत्सल भगवान की यार इस तरह से बड़े सुन्दर तरीके से यहां विविद राजी का भर्मन करते हुए भगवान द्वारिका पूरी को आए पांडवों के घर आज विदुर जी माराज भोत समय के बाद आए तो पांडव में जो धृतराष्ट था उसको ले करके विदुर जंगल को चले गए और उसकी मुक्ती हो गई समय पाकर के पांडव के घर में एक बालक का उत्तरा माने जन्म दिया अव युदिष्ठिर माराज की खुसी में भी चारचांद लग गए आनंद उत्सब मनाये बहुत धुमधाम के साथ वहाँ पर बालक का जन्म उत्सब मनाया गया और नाम करन किया गया उसका दो नाम था एक विश्णु रात और दूसरा परिक्षित परिक्षित के नाम से वह बालक विख्यात हो गया और आगे चलके भविश्वानी करी उस जोतिसने का ये बालक जब बढ़ा होगा तो अपने पूरवजों के जस्किर्ति को और बढ़ाएगा ये बहुत बड़ा धर्मातमा राजा होगा इनके डर से अधर्म और पाप भाग जाएगा परंतु इसकी मिर्तियु सांप के डसने से होगी ये दिश्थिर महराज दुखी हो गए तो जोतिस्वने का महराज इसकी मिर्तियु सांप के डसने से तो होगी परंत्यू मरने से पहले ये भगवान को प्राप्त कर लेंगे जैसे घर में आग लगने से किसी की मिर्त्यू लिखा हुआ है पर घर में आग लगने से पहले ओ घर में बिला बना करके निकल जे बाहर तो वहीं होगा शरीर को साप डसेगा पर आत्मा से ये परमात्मा में मिला लेंगे तब युदिष्ठिर महराज को सांती मिली समय बीता गया और एक दिन अरजुन लोट करके आया द्वारी का पुरिशे पर रोता हुआ अरजुन को देखकर युदिष्ठिर ने पुछा भाई तुम रोक्यों रहे हो तुम तो बड़े युद्धा हो दनुषधारी हो गंडिवधारी हो तो तुम इस तरह से रोक्यों रहे हो हमारे प्रवु का समाचार द्वारी का बासियों की खुस खबरी तो सुना अब अरजुन और रोने लगे काते भाईया आज हम लोग अनात हो गए पता है कि जिस भगवान की किरपा से हम आज विश्व विजाई हुए वही भगवान आज हम लोग को छोड़ कर चले गए बंचितो हम महाराज हरी नाम बंधोरो पिना ये नमे पहरतम तेजो महाराज आज हम लोग बंचित हो गए अनात हो गए वह द्वारे का बासी भी द्वारे का पुरी सहित समुद्र में डूब गया हमारे पर वोपर धाम को चले गए इतना का कि अर्जुन और जोर जोर से भिलाप करने लगा कदेश अर्जुन का कोई अस्तित्य नहीं है हम तो बस प्रान हीन मुर्दे के तरह अब हो गए पांडव जब दुख ये दुख भरी ख़वर सुना तो पांचों पांडव भी राजपाट का त्याग कर दिये हिमाले की यात्रा पर चले गए राजा बना दिये परिक्षित को पांचों भाई उत्तर पर दिस हिमाले पहाड की यात्रा के जाते जाते उधर गंगोत्री में उपर सतोवन में तपोवन में जाकर के तप करते वे सरीर को गला करके स्वर्ग के अधिकारी हो गया इस तरह से एक यूग का अंत हो गया पांडव यूग का अंत हो गया अब यूग हुआ परिक्षित का यूग महराज परिक्षित जब सम्राट बने तो दसो दिसाओं में धर्म की धजा फारने लगे सब तरह भक्ति भजन पोजन धर्म कर्म यग्य अनुस्ठान पुन्य कर्म होने लगे और सब जगा खुशाली ही खुशाली देखिए दुख विपति दरिदरी तब आती है जब हम पाप कर्मों को बढ़ावा देते हैं उस पाप कर्म में हमारी प्रवित्ती बढ़ने लगत प्रवित्ती है असांती और दुख होता है जीवन में गौव में समाज में और जिस गौव में समाज में आध्यात्मे के ज्यान ध्यान का परचार होता है वहां के समाज सोसाइटी अच्छे होते हैं बाबा साब ने कहने के किरपा किये कि सब से उपर लिखो स्प्रिच्वा morality के नीछे, ordinary society, sav के नीचे, politics. कहते जिस देश समाज में आध्यात्मिक उख्यान का परचार परशार होगा वहां की लोग सदाचारी होंगे, अच्छे चाल चलन रहन सहन में रहने वाले होंगे और जहां के लोग जहां के समाज की लोग सदाचारी होंगे वहां के समाजिक निती अच्छी होगी और जहां के समाजिक निती अच्छी होगी वहां के राज निती कभी खराब नहीं हो सकती कि गुरु माराज से किसी ने पोछा कि आप तो धियान करते हैं सत्संग करते पर समाज के लिए क्या करते हैं क्योंकि बड़े बड़े देश में बड़े बड़े देश प्रेमी जो है अपना फासी पे लटक गए थे बीर भगत सिंग्खुदी राम बोस सुवास चंदर बोस गोली हस्ते हस्ते खाली है थे सीने पर गोली बड़े बड़े लाखों बीर जवानों ने सपूतों ने इस भारत मा की सेवा के लिए बली पर चड़ गए बली दान दिये कि नहीं पर गुरु महराज से पुछा आप क्या करते इस भारती माता के लिए कौन सी सेवा करते हैं तो गुरु महराज करते देखो मैं इस भारत देश के जड़ को मजवूत करता हूँ यहां के लोगों में सुधार हो बुनियादी सुधार हो इसी के लिए मेरा परचार है सदाचार का मैं जब दिख्षा देता हूँ तो लोगों से बचन लेता हूँ कि हमको कुछ दे दीजिये तब मैं दूगा क्या लेते है माराज हजार दो हजार पाँच हजार क्या गुरु माराज कते नहीं मैं उनसे पाँच चीज लेता हूँ पहला जूट दुसरा चोरी किसरा नसा चोथा एंसा पाँच मा बेभी चार मैं उनसे बचन बद करा लेता हूँ कि ये पांच पाप आप छोड़ दीजिए और जब वो तयार हो जाते हैं तब मैं उसको गुरु मंत्र दे देता हूँ अब एक आदमी सुधर गया तो उसके आगे की जो पीड़ी है वो सुधरा की ने सुधरा तो इसे हजारों लाखों दिक्षित हैं जो सदाचार के मारग पर चलते हैं तो हजारों लाखों को मैंने अकेले सुधरा है दस आदमी को सुधरने के लिए दस पुलीस आता है एक गौमें लड़ाई जगड़ा होता है दस गाड़ी पूली साती है तब जाके सुरक्षा होता है पर भक्ती मारग पर चल करके एक अच्छे सदाचारी संत होते हैं तो लाखों को सुधार देते हैं तो यह देश की सिवा हो की नहीं यह बहुत बड़ी सिवा है आध्यात्मि परिक्षित के राज में ऐसी तरह से सुधार होने लगा पर एक दिन महाराज परिक्षित परजान रिक्षन में जा रहे थे तो देखा किया कि एक बचड़ा और गौ आपस में वारता लाब कर रहा है बचड़ा जो था वो एक ही पर पर खाड़ा था तीन पर उसका टुटा आप उसी समय काला कोलोटा ब्यक्ति आया और दी कोरा मार मार करके गौव बचड़े को मारने लगा परिक्षित को बड़ा दुख हुआ परिक्षित का तरे भाई तुम कौन हो रुक जाओ मेरे सामने या नर्थ नहीं कर सकते मैं तुमें कठोर दंड दूंगा इस तरह परि कोटा ब्यक्ति परिक्षित के सामने रोने लगा इफ काते महराज मुझे माप कर दो मैं कल जुग हूं कं जुग और यह जो बच्ओडा है यहे धर्म है यह जो गाव महरानिय यह दो दरती देवे हैं बेता को बेटा आँख दिखाएगा धरम भी होगा करम भी होगा परंतु सरम नहीं होगा हंस चुवेगा ताना घुंग्टा कववा मोती खाएगा राम चंद्र कह गए सिया से ऐसा कल जुगाएगा कल जुकते माराज मेरे राज में ये अनिती अधर्म होना निश्चित है आज जो थोड़ा बहुत समाचार सुनते हैं आज जी न्यूज में एक समाचार दिया था ताजा खबर पंजाब के का खबर है कि एक पती पत्नी और उसकी बुढ़ी मा रहती थी माकान लेकर के किराये और खुद जमिंदार पैसे वाली थी चार कम रहे था उसका बाजार में बाहर में बातचित कर रहे थी शास पुतो उधर से उसका बेटा आता है और एक दो बात हुई अव साट सतर साल के उसकी मा है उसको हाथ घुमा करके इतना जोर से चाटा मारा कि बेचारी बुढ़ी गिर गया उसी समय मर गया यही अकल जो जिस मा को मात्री देवो भव साक्षात देवी की मुर्दी कहा गया है जिस माता के रुईन से कभी पुत्र सो जनम में भी उरीन नहीं हो सकता इतना उपकार उस मा की है एक खुण को जला जला करके वो बच्चे का पालन पोशन पेट म में ही करती है शरीर सूख जाता है खुण पानी हो जाता है और शरीर पीला पड़ जाता है उस बच्चे का पालन बच्चे के नाभी से माता के शरीर का खुण जाता है अन पानी जाता है तब बच्चे का पोशन होता हो एक दिने दो दिने नौनो महिने और फिर सौ सो बार वो बच्चा पेखाना पेशाब करता है, मा को कभी घिन घिना नहीं लगता, ठंडी हो, गर्मी हो, बर्शात हो, कपड़ा बदलने के लिए, नहाने के लिए, सब जगह से तयार रहती है, ऐसी सेवा, ऐसा उपकार, और ऐसी मा को एक चाटा में ही जान से मार देना, इक कल जु पाते सुनो, यदि तू धारम को